दोस्तो आज हम डाई फूट का नास्ता करने जा रहे हैं यह आप देख रहे हैं आपके सामने डाई फूट रखा हुआ है और फल भी रखे हुए है और जो डाई फूट से नास्ता बना खोई सामने है दोस्तो आज मैं आपको अब बताने जा रहा हूं कि हम नास्ता करना बहुत ज़्की है और सुबह का नाश्ता करना थो बहुत ही इंप्रौ्टन्ट थे वह पिछले समय भीका था कि हम लोग राद का का खाने से लेकर सुबए को खाने तक 10-12 गंडे का अंतर पर जाता है just में हमारे सरीह में जो है इनर्जी कम आधिये स्थरी को बनाए रखने के लिए कि निए सुबें का ल्गहाए नासता करना करना सुरु करदेना चाहिए सुबह का नास्ता हेल्दी हो इनर्जी देने वाला हो जब सरीर में इनर्जी रहेगी तो आपकी इमिनीटी बड़ी रहेगी और सारीरिक प्रतृरुदक शम्ता भी बनी रहेगी तो करोणा जैसा बीमारी या करोणा जैसा दुस्मन हमारे सरीर पर अटेक नहीं करेगा अगर अटेक करेगा तो हार जाएगा तो्धों और मैं उन लोगों से जो करोणा के भुखत भुगी हैं जो करोना की बीमारी का सामना करके स्वस्थ हुए हैं उनको अपने सरीर में इनर्जी देना पॉश्टिक नास्था करना बहुत ज़रूरी है। अगर उनके सरीर में इनर्जी है तो उनके सरीर में इमिनिची भी रहेगी, सारी रिक प्रत्रूदर्ट चमता भी रहेगी, इसलिए सुबह का नास्ता करना बहुत जरूरी है, और सुबह का नास्ता में पॉस्ट्रिक नास्ता होना चाहिए और आप अलग-अलग भी नास्ता क कर सकते हैं तो दोस्तों आज मैं आपको डाइफूट का नास्ता बता रहा हूं अब आज मैं भी डाइफूट का नास्ता करने वाला हूं दोस्तों डाइफूट में हमने यह काजू लिए यह जो काजू आप देख रहें यह काजू है पांच काजू लिए कि मैं अकेले हूं इ यह चुहा रहा है दोस्तों यह मैंने पांच चुजहा रहा लिए और दोस्तों यह बदाम है मैंने पांच बदाम लेampf और दोस्तों यह भर आर्येर गरी जिसे यह कैते हैं इसका है भी एक टुकड़ा लिया और इसके बाद हमने दोस्तों यह अख्रोड है इसके भी पांच टुकड़े ले लिए और दोस्तों यह मूंग फली का दाना जिसे भंबई में सिंग दाना कहते हैं वह भी हमने ले लिए मुठ्ठी बज़े लिए और इसके बाद हमने यह मखाना लिया मखाना भी 10 ले लिया और दोस्तों इसके आद आदा लीटर दूद लाल लिया और दूद भी बॉयल हो गए है अब जब दूद बॉयल हो गया है सब चीज वाइल हो गया तो वाइल होने के बाद गरम है जब हमने 10 मखाना डाल लिए और एक केला डाल दिया दो केला भी डाल सकते हैं इसके बाद यह आपका जो डाइफूड है जो आप देख रहे हैं यह बन करके तयार हो गया अब इसको आप आराम से खाईए और जब यह खा लेंगे तो आराम से जो इसका दूद बचा हुआ है वो दूद पी लिजिए और इसके बाद दोस्तों किसमिस भी खाईए डेली जो है कम से कम दस बीस दाने किसमिस के खाने जरूरी है डाई फूड भी है और इसकी सबसे बड़ी विश्यस्ता है कि यह सरीर को आक्सीजन देती है लेकिन सब के साथ अगर डालेंगे तो दूद जो है ना फट जाएगा इसलिए किसमिस को अब अलग से काईए तो दोस्तों जो हमने नास् आजी देने वाला है यह नास्ता करने के बाद आपको चार घंटे भूख नहीं लगेगी और सरीर इनर्जी से भरपूर होगा आपकी इम्मिनुटी बढ़ जाएगी सारीरिक प्रितिरोदक्षमता बढ़ जाएगी और करवना जैसा दुस्मन आपके पास नहीं फटकेगा दोस्तों हमारा देश सवस्त रहे सुखी रहे करोना खतम हो जाए और हम सब लोग अपना काम रोजगार करने लगें क्योंकि हम सब लोग बिना काम के परेशान हैं वेकार हैं और तकलीव की बात यह हैं सबसे ज्यादा परेशान हैं के वह कि अमारे देश की जन्ता समझती है फिल्म बाथे बहुत रहें हमारी सरकार समझती है फिल्म बब क्रहुत अमीर होते हैं तो फिल्म बालों की ना सरकार मदद करती है ना जनता मदद करती है और जो बड़े-बड़े हीरो है लिजा करते हैं सरकार को सब्सक्राइब इतना पैसा दे रहे हैं लेकिन लाखों मजदूर हैं फिल्म वाल ले जो टैकनिक्स तैक्निटिसेन मजदूर आर्टिस्ट हैं छोटे छोटे राइटर हैं पूरूसर इंडाइरेक्टर वह सब परिशान है करोना से तो करोना खतम हो और फिल्म का काम शुरू किया जाए जिसस पर जो आई हुई मुसीबत है टल जाए दोस्तो हमारा चैनल में जो आपने कहा कैसा लगा आप अपने विचार प्रकट करें और हमारे चैनल को देखते रहें और दोस्तो सुबह का जैसे आप सुबह सुबह करके उठते हैं उसके दो गंटे के बार आप नास्ता जरूर करें अब कोई भी नास्ता करें दोस्तो आप हमें जरूर अपना विचार बताएं नमस्कार